होती सत्य की जीत और असत्य की हाँ, यही संदेश देता है दशेहरे कात्योहाँ, आप सभी को दशेहरे की हार्दिक शुकाम नाए. स्वागत है आप सभी का मैं भार्टी गुराडी पबिक स्कूल अवेंचर विद यूनिक की अध्यापिका आज आप सभी को दशहरा के महत्व और उससे चुड़ी सभी कहानियों के बारे में बताऊं 5 अक्टूबर को हमारे देश में दशहरा अर्थार्थ विज्यदश्मी का पर्व मनाया जा रहा है मादुर्गा के नवरात्र के बाद दसवे दिन दशहरा का उत्सव मनाया जाता है बंगाल में इस दिन दुर्गा पूजा होती है इस पर्व को विज्यदश में भी कहा जाता है। हिंदू धर्म की धार्मिक कथाओं के अनुसार भगवान राम ने इस दिन राक्षस राज रावन का वद्ध किया था। इसी उपलक्षय में आज भी हर साल दस्वी तिथी को दशहरा मनाते हैं तथा रावन, कुमकरण एवं मेगनात के पुतले जलाए जाते हैं। कुछ कहानियों के बारे में जानते हैं। ब्रह्मजी से वर्दान पाकर महिशसुर बहुत शक्तिशाली हो गया था। और तीनों लोकों में अपना सामराज्य स्थापित कर हर जगा हाहाकार मचा दी थी। जिसके वर्द के लिए देवताओं ने शक्ती का अहवान कर दुर्गा रूप को अपनी जोती, शक्ती रूप में प्रदान की। मा अस्त्रों शस्त्रों से सजी प्रकट हुई। तब देवताओं ने महिशसुर के अतंक से उनकी रक्षा के लिए प्रार्थना की थी। माता ने नौ दिन महिशसुर से घमसान युद कर दस्वे दिन उसका वद कर दिया था। इस प्रकार अच्छाई की जीत हुई थी। जिसके विजे स्वरू मा दुर्गा की पूजा की जाती है। उनके दिन को पर्व के रूप में मनाया जाता है। श्री राम जी द्वारा रावन वद की कहानी। महा कावय रामायन के अनुसार राजा दश्रत की तीन पत्निया थी। राजा दश्रत की सबसे बड़ी पत्नी रानी कौश्यल्या ने श्री राम को जन्म दिया। जो भगवान विश्णू के सात्वे अफ्तार थे। कुछ ही दिनों बाद श्री राम अपने पिता की आग्या का पालन करते हुए लक्ष्मन और सीता के साथ वनवास को चले गए सब कुछ सही चल रहा था फिर एक दिन लंका का राजा रावन छल से सीता का हरण कर लंका ले गया अपनी पत्नी सीता को बचाने के लिए श्री राम ने वानर सेना, हनुमान और लक्ष्मन सहित रावन और उसकी सेना से युद्ध किया श्री राम ने रावन का वद्ध कर बुराई पर अच्छाई की जीत हासल की और सीता को रावन की कैट से छुडाया झाल